नमस्कार, नागपुर हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं नागपुर की विविध हलचल पर।
नागपुर शहर जिला कांग्रेस कमेटी व ग्रामीण जिला कांग्रेस कमेटी के आह्वान पर एवं शहर अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे तथा ग्रामीण कांग्रेस अध्यक्ष राजेंद्र मुलक के संयुक्त नेतृत्व में शहर के सांसद एवं केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के निवास स्थान के समक्ष होटल रेडिसन ब्लू चौक वर्धा रोड पर छत्रपति शिवाजी महाराज के महाराष्ट्र को अपमानित करने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व भाजपा के नेता माफी मांगे, इस मांग के साथ कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने दूसरे दिन प्रदर्शन किया। उत्तर भारतीयों व महाराष्ट्र की जनता को कोरोना स्प्रेडर कहे जाने के मुद्दे को लेकर कांग्रेस का उत्तर भारतीय सेल भी आक्रामक हो गया है। इस आंदोलन में विधायक एडवोकेट अभिजीत वंजारी, प्रदेश कांग्रेस कमेटी के नाना गावंडे, नंदा पराते, अतुल कोटेचा, संजय महाकालकर, राजा तिड़के, अवंती लेकुरवारे, प्रशांत धवड़, महिला अध्यक्षा नैश अली, रमेश पुणेकर, इरशाद अली, मिलिंद दुपारे, कांता पराते, ऋचा जैन, रेखा बाराहाते, महेश श्रीवास, नीतीश ग्वालवंशी, सुरेश बोयर, डॉक्टर प्रकाश ढगे, रमन पैगवार, जुल्फिकार अहमद भुट्टो, दिनेश तराले, अन्नाजी राउत, एडवोकेट अभय रणदीवे, तनुज पांडे प्रमुखता से उपस्थित थे। इस अवसर पर मोदी सरकार के विरोध में जोरदार नारेबाजी की गई। इस आंदोलन में प्रफुल्ल भाजे, सरफराज खान सहित कई कार्यकर्ता शामिल हुए। यूपी विधानसभा चुनाव में पार्टी को जीत दिलाने के लिए महाराष्ट्र कांग्रेस कमेटी की उत्तर भारतीय सेल ने नागपुर के उत्तर भारतीय समाज से उनके गांव में रहने वाले परिवार और रिश्तेदारों को पोत की पाती परिवार के नाम अभियान के तहत एक लाख पत्र भेजने की घोषणा की है। गुरुवार को कांग्रेस प्रदेश कार्यालय गांधी भवन में आयोजित पत्रकार परिषद को संबोधित करते हुए कांग्रेस उत्तर भारतीय सेल के प्रदेश अध्यक्ष उमाकांत अग्निहोत्री ने यह जानकारी दी। प्रधानमंत्री मोदी द्वारा लोकसभा में कोरोना काल में प्रवासी मजदूरों को लेकर दिए गए भाषण का निषेध करते हुए अग्निहोत्री ने कहा कि पीएम ने उत्तर भारतीय समाज का घोर अपमान किया है, जिसका जवाब देने के लिए मुंबई और महाराष्ट्र में रहने वाले लाखों की संख्या में उत्तर भारतीयों ने मन बना लिया है। इसी के तहत हम गांव में रहने वाले अपने परिजनों और रिश्तेदारों को एक लाख पत्र भेजेंगे। इस अभियान की शुरुआत आगामी रविवार को लोकमान्य तिलक टर्मिनस कुर्ला से उत्तर प्रदेश जाने वाली ट्रेन से कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले उत्तर भारतीय सेल के पदाधिकारियों की उपस्थिति में की जाएगी। इसके बाद सेल के सभी पदाधिकारी मिलकर पत्र भेजने का कार्य करेंगे। नागपुर वासियों के प्यार के कारण आज रोकड़े ज्वेलर्स नागपुर शहर में आभूषण बनाने के क्षेत्र में अग्रणी नामों में से एक है। ग्राहकों के प्यार के चलते एक छोटे से शॉप के रूप में शुरू हुआ यह सफ़र आज रोकड़े ज्वेलर्स के नाम से मशहूर ब्रांड के तौर पर देश भर में पहचाना जाता है। हमारी शुद्धता, अभिनव कलात्मकता और पारदर्शी व्यवहार के कारण ग्राहकों का प्यार हमारे लिए दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। अब हम ग्राहकों के लिए एक और ख़ास चीज़ लेकर आ रहे हैं। अब आपका प्रिय रोकड़े ज्वेलर्स ज्वेलरी शॉपिंग के लिए ऑनलाइन माध्यम भी उपलब्ध कराएगा। हमें खुशी है कि हम गहने बनाने में नवीनतम तरीकों के कारण कम समय में लोकप्रियता के शिखर पर पहुंच गए हैं। इस लोकप्रियता के परिणाम स्वरूप आज नागपुर शहर में लक्ष्मी नगर, महाल, इतवारी एयरपोर्ट पर हमारी चार शाखाएं हैं और इन सभी शोरूम में ज्वेलरी खरीदने के लिए ग्राहकों का आना जाना कभी नहीं रुकता। हमें यह घोषणा करते हुए भी खुशी हो रही है कि अब आप हमारे शोरूम के साथ अपने पसंदीदा गहने ऑनलाइन खरीद सकेंगे। ऑनलाइन शॉपिंग के जरिए गहनों की खरीदारी उपभोक्ताओं के लिए आसान और सुविधाजनक होने जा रही है। महास्वर्ण सेवा संगठन के तत्वावधान में ऐतिहासिक चिटनीसवाड़ा के राजशाही परिवेश में आयोजित वरिष्ठ नागरिक अभिवादन समारोह यादगार रहा। कार्यक्रम की अध्यक्षता समाजसेवी नरेंद्र सतीजा ने की। अपने प्रास्ताविक भाषण में संयोजक पुरुषोत्तम कावले ने बताया कि इस पारिवारिक आयोजन में हम हमारे शिल्पकार बुजुर्गों के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करते हुए उनका सत्कार कर रहे हैं। कार्यक्रम को राजेश रोकड़े, प्रमोद पेठे, गोविंद पसारी, सौरभ ढुमने, श्रीकांत भंडारकर, विलास बांगरे आदि ने संबोधित किया। भगवान दास लचुरिया ने ये तो सच है कि भगवान है गीत प्रस्तुत कर सभी को मंत्रमुग्ध कर दिया। अपने उद्बोधन में प्रमुख अतिथि नरेंद्र सतीजा ने कहा कि दरअसल बुजुर्ग हमारे परिवार की शान होते हैं। संयुक्त परिवार प्रणाली के टूटने से बुजुर्गों की उपेक्षा बढ़ती जा रही है और वृद्धाश्रमों में इनकी संख्या बढ़ती जा रही है। ऐसे दौर में बुजुर्गों का अभिवादन समारोह का आयोजन अनुकरणीय है। कार्यक्रम में बुजुर्गों का पगड़ी, शाल, श्रीफल, पुष्पगुच्छ व स्मृति चिन्ह प्रदान कर सत्कार किया गया। सत्कार समारोह के आयोजन में गोविंद पसारी, अतुलराव बांगरे, नारायणराव वड़े, राजेंद्र मोड़, पुरुषोत्तम कावले, अशोकराव नाचनकर, प्रदीप कामवानी, विलास बांगरे आदि ने सहयोग दिया। कार्यक्रम का रोचक काव्यमय संचालन कवि अनिल मालोकर ने किया। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे नागपुर मंडल द्वारा यात्रियों को बेहतर सुविधा उपलब्ध कराने के साथ साथ रेलवे स्टेशन परिसरों का सौंदर्यीकरण का कार्य जोरों से चल रहा है। इसके लिए हर संभव प्रयास नागपुर मंडल द्वारा किए जा रहे हैं। इसी क्रम में नैनपुर स्टेशन के सर्कुलेटिंग एरिया आकर्षक बनाने के उद्देश्य स्टेशन परिसर के सामने गार्डन की व्यवस्था की गई है और इस गार्डन की दीवारों पर आदिवासी कलाकृति से सुसज्जित चित्र बनाया गया। गार्डन के मध्य आकर्षक रंगीन लाइट के साथ वाटर फाउंटेन निर्माण किया गया। इस परिसर में कान्हा के तर्ज पर दीवारों पर वन्य प्राणियों के चित्र बनाए गए हैं तथा आसपास वृक्षारोपण भी किया गया है ताकि परिसर को स्वच्छ और सुंदर बनाया जा सके। इससे नैनपुर रेल परिसर अत्यंत आकर्षक व मनमोहक हो गई है। इस स्टेशन का उद्घाटन 18 फरवरी को दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे बिलासपुर के महाप्रबंधक आलोक कुमार के निरीक्षण दौरे के अवसर पर किया जाना है।
शिवसेना की यूथ विंग युवा सेना मध्य नागपुर ने सुप्रसिद्ध गायिका लता मंगेशकर को गांधी गेट स्थित छत्रपति शिवाजी महाराज चौक पर श्रद्धांजलि दी। इस अवसर पर शिवसेना जिला प्रमुख तथा एनआईटी ट्रस्टी संदीप इटकेलवार, पूर्व ट्रस्टी तथा शिवसेना नेता प्रवीण बर्डे, युवा सेना जिला प्रमुख विक्रम राठौड़ तथा शिवसेना युवा सेना महिला आघाड़ी के प्रमुख नेता मुख्य रूप से उपस्थित थे। यह कार्यक्रम का आयोजन युवा सेना मध्य नागपुर की ओर से किया गया था। हम जिस समाज में रहते हैं उस समाज के प्रति प्रत्येक मानव का उत्तरदायित्व है कि समाज उत्थान के लिए निस्वार्थ भाव से कार्य करे, क्योंकि समाज सेवा ही सच्ची सेवा है। यही विचारों पर चलकर नागपुर शहर के उच्च शिक्षित सुप्रसिद्ध लेखक डॉक्टर प्रीतम भीमराव गेडाम कई वर्षों से सामाजिक व शैक्षणिक क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं। सामाजिक ज्वलंत गंभीर समस्या निवारण, व्यवस्था व विकास संबंधी विषयों पर समाज जागरूकता के लिए देश के विभिन्न राज्यों के राष्ट्रीय दैनिक समाचार पत्रों और साथ ही विदेशों से भी हजार से ज़्यादा उनके लेख प्रकाशित हुए हैं। विद्यार्थियों को करियर संबंधी मार्गदर्शन, नशा मुक्ति, पर्यावरण, शिक्षा, युवा शक्ति जैसे विषयों पर केंद्र और राज्य सरकार द्वारा समर्थित कई संस्थानों के साथ मिलकर वे सामाजिक कार्य कर रहे हैं और उन्होंने विपरीत परिस्थितियों में भी सतत सेवा कार्य जारी रखा। ऐसे निस्वार्थ सामाजिक कार्यों को बढ़ावा देने के लिए तेजस फाउंडेशन द्वारा उल्लेखनीय योगदान हेतु दिए जाने वाले प्रतिष्ठित राज्य स्तरीय समाज भूषण पुरस्कार के लिए इस वर्ष डॉक्टर प्रीतम भीमराव गेडाम का चयन किया गया है। इसके पहले भी उन्हें देश के अनेक प्रतिष्ठित पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। डॉक्टर गेडाम की इस उपलब्धि पर सब उन्हें बधाइयाँ दे रहे हैं। टिमकी चौक नागपुर में ख्वाजा गरीब नवाज के उर्स के अवसर पर नगर सेवक जुल्फिकार अहमद भुट्टो के हाथों श्रद्धालुओं में खीर का वितरण किया गया। कार्यक्रम का आयोजन बाबा हनीफ बगदादी कमेटी की ओर से किया गया। कार्यक्रम में प्रमुखता से तौसीफ शेख, हसनैन रजा, उमर खान, पीरू बाबा, बब्बू ऑटो वाले, रियाज खान, छोटू भाई, शेख सलीम, इब्राहिम खान आदि उपस्थित थे। नागपुर पश्चिम के अवस्थी चौक से झिंगाबाई टाकली मार्ग पर आवागमन बड़ी संख्या में बढ़ता जा रहा है। अवस्थी चौक से झिंगाबाई टाकली मार्ग पर गोरेवाड़ा रिंग रोड भी है। इस पर रात दिन लोगों और वाहनों का यातायात जारी रहता है। अवस्थी चौक के गौसुल आजम चौक से झिंगाबाई टाकली मार्ग पर डिवाइडर न होने की वजह से यातायात व्यवस्था लड़खड़ाती रहती है। दुर्घटनाओं की आशंका हमेशा बनी रहती है। क्षेत्र के निवासियों ने प्रशासन से मांग की है कि अतिशीघ्र डिवाइडर बनाया जाए ताकि यातायात व्यवस्था सुचारू रूप से हो सके और किसी दुर्घटना में नागरिकों के जानो माल का नुकसान न हो। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण नागपुर महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा।
टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
ये देखा गया है कि जिला वार्षिक योजना की राशि का अभी तक केवल 50 प्रतिशत ही खर्च किया गया है और व्यय का प्रतिशत बहुत कम है। अगले एक माह में सभी स्वीकृति लेकर योजना की राशि समय पर खर्च करें। इस आशय के निर्देश कलेक्टर आर विमला ने जिला योजना समिति की समीक्षा बैठक के दौरान संबंधित अधिकारियों को दिए। वे कलेक्ट्रेट के बचत भवन में बैठक को संबोधित कर रही थी। इस अवसर पर जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, जिला योजना अधिकारी राजेश गायकवाड़, सहायक आयुक्त समाज कल्याण बाबा साहेब देशमुख, आदिवासी विकास परियोजना अधिकारी अशोक वहाने उपस्थित थे। जिला वार्षिक योजना के अंतर्गत सामान्य, अनुसूचित जाति उपयोजना एवं आदिवासी उपयोजना के तहत जारी कार्यों की समीक्षा जिलाधिकारी ने की। 14 फरवरी तक सभी जरूरत के संसाधनों की खरीदारी एवं एक महीने के भीतर पूरी निधि को खर्च करना होगा। ये भी सुझाव दिया गया कि यदि राशि अधिक हो तो उसकी बचत की जानी चाहिए। यदि किसी कार्य के लिए अधिक राशि की मांग की जाती है तो तत्काल एक स्पष्ट और पूर्ण प्रस्ताव प्रस्तुत करके 100 प्रतिशत धनराशि खर्च करने का उद्देश्य प्राप्त किया जाना चाहिए। विदर्भ के तेरह लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स ने नागपुर जिले में जमीन खरीदी बिक्री हेतु रजिस्ट्री व फेरफार से संबंधित मामलों को सुलझाने को गति बढ़ाने हेतु सरकार को एक ज्ञापन सौंपा है। चेंबर के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाड़िया ने कहा है कि नागपुर शहर व जिले के ग्रामीण इलाकों में पिछले साल से जमीन बिक्री हेतु पंजीकरण व फेरफार का कार्य बहुत ही धीमी गति से चल रहा है, जिसके कारण खरीदारों को बैंक लोन लेने में भी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है तथा रजिस्ट्री लगने में महीनों का समय लग रहा है। साथ ही इन कारणों से सरकारी राजस्व का भी नुकसान हो रहा है। रजिस्ट्री करने वालों की सूची लगातार बढ़ती ही जा रही है, जिसका जल्द से जल्द निपटारा किया जाना चाहिए। चेंबर के सचिव राम अवतार तोतला ने कहा है कि सरकार एवं प्रशासन को जल्द से जल्द जमीन बिक्री हेतु पंजीकरण व फेरफार कार्यों में गति लाने की व्यवस्था करनी चाहिए, ताकि इस व्यवसाय से जुड़े हुए व्यापारियों का नुकसान न हो तथा सरकारी राजस्व में भी वृद्धि हो। नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के वरिष्ठ उपाध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा ने इस मुद्दे से जुड़े विभिन्न पहलुओं पर प्रकाश डाला।
महाराष्ट्र आर्ट्स एजुकेशन सोसाइटी द्वारा संचालित कलासागर चित्रकला महाविद्यालय में माता सरस्वती की पूजा की गई एवं स्थापना दिवस मनाया गया। इस अवसर पर संस्थापक अध्यक्ष प्रोफेसर गोपाल पट्टम ने दीप प्रज्वलित कर एवं पुष्पमाला अर्पण कर माता सरस्वती का पूजन किया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि युवा कांग्रेस के शहर उपाध्यक्ष वसीम खान ने विद्यार्थियों के समक्ष वसंत पंचमी पर मार्गदर्शन किया। इस अवसर पर वरिष्ठ समाज सेवी प्रेमलाल खोटे, युवा नेता अतुल नवनागे, प्रोफेसर राजेश पेंदाम, शिवकुमारी बाथो मुख्य रूप से उपस्थित थे। देश की आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर पूरे देश में आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। इसी श्रृंखला में मेट्रो भवन में आयोजित कवि सम्मेलन में लेखक, पत्रकार और जाने माने निवेदक प्रकाश एदलाबादकर, संस्कार भारती के अध्यक्ष और प्रसिद्ध व्याख्याता आशुतोष आडोनी, प्रसिद्ध व्यंगकार अनिल मालोकर और पुस्तक संघ के प्रबंधक दिलीप म्हैसालकर उपस्थित थे। इसके अलावा इस कार्यक्रम में जाने माने शेफ विष्णु मनोहर विशेष रूप से उपस्थित थे। शहर के जाने माने कवियों और गायकों ने स्वरचित कविताओं का पाठ किया और देशभक्ति पर आधारित गीतों की प्रस्तुति दी। मंजूषा अनिल, सर्वेश फडणवीस, अपर्णा विछोरे, चित्रा कहते, रजनी सातपुते, अभिषेक बेल्लरवार, सुरुचि डबीर, मीनल येवले, अनुराधा हवलदार, ज्योत्सना साने, अभिजीत खोड़गे, आनंद देशपांडे ने प्रस्तुति दी। इस समय प्रोफेसर एदलाबादकर ने नागपुर की अपनी यादों को ताज़ा करते हुए कहा कि वे सन उन्नीस से लेकर अब तक नागपुर में विकासात्मक परिवर्तन देख रहे हैं। मैं इस शहर में सार्वजनिक परिवहन मेट्रो को चलता हुआ देख रहा हूँ, जिसमें एक समय में ऑटो रिक्शा की सुविधा भी नहीं हुआ करती थी। उन्होंने कहा कि नागपुर मेट्रो ने नागपुर शहर को सही मायने में एक नई पहचान प्रदान की है। मध्य रेलवे नागपुर मंडल की मंडल रेल प्रबंधक ऋचा खरे ने बताया कि Indian railway station development corporation को बंद कर दिए जाने से अब नागपुर स्टेशन को वर्ल्ड क्लास बनाने की ज़िम्मेदारी railway land development authority RLDA को दी गई है। मध्य रेलवे इस प्रोजेक्ट के लिए जोन स्तर पर ज़रूरी कदम उठा रहा है। उन्होंने पत्र परिषद में बताया कि इटारसी से नागपुर के बीच अभी 110 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से यात्री ट्रेनें चल रही है। राजधानी एक्सप्रेस और दुरंतो जैसी गाड़ियों की रफ्तार 120 किलोमीटर प्रति घंटे है। इसे 130 किलोमीटर प्रति घंटे करने के लिए सीआरएस ने ज़रूरी सुधार कार्यों को सशर्त मंजूरी दी है। ये कार्य होते ही मार्च महीने के अंत से इस मार्ग पर ट्रेनें 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी। उन्होंने बताया कि Nagpur Wardha third rail line project में पिछले साल 20 किलोमीटर काम हुआ। वर्ष 2022-2023 में 33 किलोमीटर काम होगा और मार्च 2024 तक थर्ड लाइन वर्क पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। रेलवे बोर्ड की हरी झंडी मिलने पर ही अजनी की मैकेनाइज लॉन्ड्री को बहाल किया जाएगा। केंद्र सरकार के बजट में सेंट्रल रेलवे के लिए 2350 करोड़ रुपए दिए गए हैं, जिससे विविध कार्य पूरे किए जाएँगे।
नागपुर महानगर पालिका की ओर से गुरुवार को छह प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई की गई और उनसे कुल मिलाकर चालीस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। उपद्रव खोजी दल ने धरमपेठ जोन के अंतर्गत Shri Datta agency private limited के खिलाफ सड़क पर कचरा डालने के कारण कार्रवाई की और पाँच हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह लॉ कॉलेज चौक के निकट जवाहर विद्यार्थी सभागृह और अमरावती रोड स्थित कल्याण मंडपम के खिलाफ कोविड नियमों के उल्लंघन के कारण कार्रवाई की गई और दस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। धंतोली जोन के अंतर्गत वंजारी नगर में बड़वाइक बिल्डर के खिलाफ सड़क पर कचरा डालने के कारण कार्रवाई की गई और दस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। गांधीबाग जोन के अंतर्गत बजेरिया में रजवाड़ा पैलेस के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की गई और दस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। इसी तरह आशीनगर जोन के अंतर्गत टेकानाका कामठी रोड स्थित हसन बेग के खिलाफ सड़क पर कचरा और कंस्ट्रक्शन का सामान डालने की वजह से कार्रवाई की गई और उनसे पाँच हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में तमाम कार्रवाई की गई है। कामठी स्थित प्रभाग पंद्रह सैलाब नगर में पूर्व पालक मंत्री एवं विधान परिषद सदस्य विधायक चंद्रशेखर बावनकुले के अथक प्रयास से अन्ना भाऊ साठे दलित वस्ती सुधार योजना के अंतर्गत निधि मंजूर कराई गई। इस निधि से सैलाब नगर में शेख सलीम के निवास स्थान से लेकर शेख अनीस के घर तक सीमेंट रोड का निर्माण कार्य किया जाना है। पार्षद संध्या उज्ज्वल रायबोले की प्रमुख उपस्थिति एवं अभियंता मंगेश लाड़े के मार्गदर्शन में तनवीर बेगम के हस्ते इस सड़क निर्माण कार्य का भूमि पूजन हुआ। इस अवसर पर रेशमा परवीन, नासिरा बानो, शकीला बानो, परवीन शेख, सायरा बानो, रुखसाना बेगम, रिजवाना फिरदौस, रोजीना परवीन, सोनी शेख, अनीसा अहमद, मोहम्मद रियाज, अब्दुल गनी, अमान अली, मोहम्मद कैफाम, मोहम्मद शहबाज आदि मान्यवर उपस्थित थे। उपरोक्त कार्य के लिए निधि उपलब्ध कराने पर पार्षद संध्या उज्ज्वल रायबोले ने पूर्व पालक मंत्री व विधान परिषद सदस्य चंद्रशेखर बावनकुले, विधायक टेकचंद सावरकर, नगराध्यक्ष शाहजहां शफात अंसारी का आभार माना है। हिंगना रायपुर के दसरा मैदान में हजरत मोकाशा बाबा रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह शरीफ पर दरगाह कमेटी की ओर से हिंदल वली ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ख्वाजा गरीब नवाज की छठी शरीफ मंगलवार को मनाई गई। नमाज मगरिब के बाद शाम साढ़े छह बजे से देर रात तक खीर और लंगर वितरण किया गया। हजारों श्रद्धालुओं ने महाप्रसाद का लाभ उठाया। कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए मोकाशा बाबा दरगाह कमेटी के पदाधिकारी अलीम महाजन, शोएब महाजन, कलीम महाजन, समीर महाजन, शरीफ शेख, रहमान महाजन, कादिर महाजन, आरिफ महाजन, सलीम शेख, निजाम महाजन, मोहसिन शेख, रियाज महाजन, अशफाक शेख, अरशद शेख, जमीर महाजन, शफी महाजन, शकील महाजन, रफीक महाजन, मुस्तफ़ा शेख, आमिर महाजन, शादाब शेख, रेहान महाजन, तुफैल शेख, साजिद शेख, फरहान महाजन, जैनुल खान आदि ने प्रयास किया।
अमरावती के मनपा आयुक्त डॉक्टर प्रवीण आष्टीकर पर स्याही फेंके जाने की घटना का रामटेक नगर परिषद के अधिकारियों व कर्मचारियों ने तीव्र विरोध किया है। इस अवसर पर प्रशासनिक अधिकारी राजेश सवालाखे, नगर अभियंता गणेश अंदुरे, लेखाकार दिनेश पाटिल, सहायक नगर नियोजक अनुप तुरकर, प्रधानमंत्री आवास योजना के अभियंता अभिषेक अंबागड़े, राकेश खीचर, गजानन महाजन, नेवारे, नील्या पडोले, विजय नाटकर, नगर परिषद कर्मचारी संगठन के कार्यकर्ता गोविंदा तुपट आदि ने अपना विरोध जताया और दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की। अलमिजान की सिल्वर जुबली पर शमीम एजाज की पुस्तक का विमोचन राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित डॉक्टर यासिन कुद्दुसी के हस्ते किया गया। सूफी नगर स्थित डॉक्टर खलीलुल्लाह लाइब्रेरी में आयोजित कार्यक्रम में विशेष अतिथि के रूप में नगर परिषद उपाध्यक्ष एहफाज अहमद, शबाना बेकरी के प्रबंध संचालक Mohammad Suleman Mohammad Usman, M M Rabbani junior college के पूर्व प्राचार्य अरशद रागिब, सादिकुज्जमा वकील, नजीब लेखक, संपादक शमीम एजाज आदि मान्यवर थे। अतिथियों का सत्कार शॉल, पुष्पगुच्छ व स्मृति चिन्ह प्रदान कर मास्टर तौहीदुल हक, शादाब अंजुम, सुहैल अंजुम, हाजी अब्दुल वाहिद अंसारी, असीफा अंजुम ने किया। बज़्म अदब के शानदार 50 साल पूरे होने की जानकारी सचिव सोहेल अंजुम ने दी। मंच संचालन मास्टर तौहीद उल हक ने किया एवं आयशा सोहेल अंजुम ने मान्यवरों का आभार माना। इस अवसर पर नागपुर व कामठी की कई संस्थाओं ने अल मिजान के संपादक शमीम एजाज का सत्कार किया। परवेज याकूबी ने कार्यक्रम के लाइव टेलीकास्ट की व्यवस्था की। कार्यक्रम के सफलतार्थ जुनैद अबरार, मुकितुल हक, राशिद यूसुफ, जोया आदि ने प्रयास किया।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।